आपका मन है कि कुछ ऑथेंटिक ब्रेकफास्ट करना है, नाश्ते में कुछ ज़बरदस्त होना चाहिए या फिर घर में मेहमान आने वाले हैं तो आज हम बनाएंगे मिनी khaman dhokla और वो भी हरी चटनी के साथ। छोटे छोटे बनाएंगे, बड़े वाले तो हमने बहुत खाए हैं। तो चलो, सबसे पहले आपने लेना है एक cup बेसन और फिर लेना है एक cup सूजी। जिस cup में आपने बेसन लिया है उसी cup में सूजी लेंगे। हो सकता है अगर आपके पास ये cup ना हो तो आप एक छोटी कटोरी भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें जिसमें बेसन लें उतना ही इक्वली सूजी लें। फिर उसके बाद थोड़ी सी हल्दी डालें, इन ढोकलों में कलर आएगा। फिर डालें नमक, हरी मिर्च का पेस्ट और अदरक का पेस्ट। फिर इसमें जिस cup में आपने बेसन सूजी लिया था उसी में आप दही लें और अच्छे से मिक्स करें। दही इसमें अच्छे से मिक्स होने के बाद हम पानी डालेंगे। पानी भी हमें एक cup ही लेना है और थोड़ा थोड़ा करके डालना है। अगर हम एक साथ डालेंगे तो बहुत ज़्यादा पतला होने का डर है, बैटर ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे एक ही तरफ मिक्स करते जाएंगे और फिर हम डालेंगे इसमें ऑयल। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, मैंने सरसों वाला किया है। फिर इसे अच्छे से घुमाते जाएंगे। जब इसका कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की आ जाएगी तब हम इसको ढक के 20 मिनट के लिए रख देंगे। जब तक ये रखा हुआ है तब तक हम अपनी हरी चटनी तैयार करते हैं। हरी चटनी के लिए हमने फ्रेश धनिया ले लिए हैं। आप जितना चाहें, जितने लोग हैं उस हिसाब से धनिया ले सकते हैं। फिर हम मैंने लिया है पुदीना और उसके बाद मैं डालूँगी तीन से चार हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा, नमक और काला नमक भी डालूँगी साथ में, टेस्ट बड़ा अच्छा हो जाता है। और डालूँगी दही। आप इसमें सेव भी डाल सकते हैं, जो नमकीन आती है पतली वाली वो। फिर मैं डालूँगी लेमन। फिर उसके बाद हम डालेंगे अपना अदरक और तीन से चार फाक लहसुन की। थोड़ा सा पानी डाल के, पानी ज़्यादा ना डालिए, थोड़ा सा ही डालना। उसके बाद इसे हम चला देंगे। मिक्सी में इसको पीसने के बाद देखिए हमारी हरी चटनी एकदम तैयार है। ये आपके ढोकलों का टेस्ट एकदम नंबर वन कर देगी। अब मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा बेकिंग सोडा। आप चाहें तो इस स्टेप पे इनो भी डाल सकते हैं। फिर इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम अच्छे से इसको चला देंगे। दो चम्मच पानी होगा। फिर इसको हम अच्छे से चला देंगे। अब हम अपनी प्लेट पे ऑयल लगाएंगे। आप चाहें तो टिन का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने स्टील की प्लेट यूज़ करी है। ऑयल लगा के उसे ग्रीस करके हम अपने बैटर को सेट कर देंगे। दो तीन बार हम प्लेट को थोड़ा सा ऐसे बजाएंगे तो वो क्या होगा, लम्स नहीं आएंगे, सेट हो जाएगी एकदम। अब हमने पानी को उबाल दिया है कढ़ाई में और स्टैंड रख के उसको इसके ऊपर रख देंगे। इससे क्या होगा, स्टीम के थ्रू हमारा जो खमन है वो पक जाएगा। अब इसको हम कुक होने देंगे। कुक होने तीस मिनट लगेंगे मैक्सिमम इसको कुक होने में। आप चेक कर लें एक बार तीस मिनट बाद, बीच बीच में ना उठाए नहीं तो ये पकेगा नहीं। टूथपिक से हमने चेक किया कि एकदम से पक चुका है। अब हम बनाएंगे हमारा तड़का, जिसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे। मैं अभी भी सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद हम डालेंगे राई, आप सरसों के दाने भी यूज़ कर सकते हैं। और कड़ी पत्ता, मैंने चार से पाँच कड़ी पत्ता लिए हैं। और उसके बाद बीच में से कटी हुई हरी मिर्च, तीन से चार हरी मिर्च लगी है। उसके बाद हम इसे इवनली सेट कर देंगे। अगर ऑयल आपका नहीं स्प्रेड हुआ है जैसे कि इस वीडियो में, तो आप इसे इवनली स्पून से स्प्रेड कर सकते हैं। और फिर इसे हम अलग निकाल के काटेंगे, छोटा छोटा काटेंगे ताकि हमारे मिनी khaman dhokla बने, जो कि पार्टीज़ वगैरह में बड़े सुंदर लगते हैं देखने में और खाने में भी बड़े इजी होते हैं। बस उठाया और काजू कतली की तरह खा लिया।
देखो कितने क्यूट और कितने spongy बने हैं। इस तरह जब आप इसे हरी चटनी के साथ खाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। बस थोड़ा सा बैटर बनाने में क्वांटिटी सब इक्वली रखना। बस आपको वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करें।